हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel technical Kemzyy. दोस्तों आज की यह वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाली है। तो दोस्तों आज के यह वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आप विदेश जाना चाहते हैं और आपने passport के लिए अप्लाई कर दिया है तो आप अपने passport को कैसे ट्रैक कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना, मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि अपना अपने मोबाइल या सिस्टम पर passport को कैसे ट्रैक करते हैं। तो दोस्तों हमारा वीडियो पसंद आए तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कर देना। तो फ्रेंड्स वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों आपको अपने मोबाइल या सिस्टम पर कोई भी ब्राउज़र ओपन कर लेना है। ब्राउज़र ओपन करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको टाइप करना है passport सेवा। तो मैं यहाँ पर टाइप करता हूँ। जैसे दोस्तों देख सकते हैं मैंने passport सेवा टाइप कर दिया यहाँ पर। उसके बाद मैं यहाँ पर सर्च करता हूँ। वेबसाइट ओपन होने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको passport की ऑफिशियल वेबसाइट यहाँ पर आ चुकी है W W dot passport India dot G O V dot in. तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपको इस वेबसाइट को ओपन कर लेना है। तो यहाँ पर मैं अपने इस वेबसाइट को ओपन कर लेता हूँ। वेबसाइट ओपन होने के बाद फ्रेंड्स आप देख सकते हैं आपको कुछ यहाँ पर ऐसा इंटरफेस दिखाई देगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं फ्रेंड्स की ट्रैक एप्लीकेशन स्टेटस। तो दोस्तों आपको अपने passport को ट्रैक करने के लिए सिंपली ट्रैक एप्लीकेशन स्टेटस पर क्लिक कर देना है। तो मैं यहाँ पर टाइप कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स फिर से आपके सामने एक नया पेज ओपन होगा। पेज ओपन होने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देख सकते हैं ट्रैक एप्लीकेशन स्टेटस। यहाँ पर फ्रेंड्स आपसे सिलेक्ट एप्लीकेशन टाइप यहाँ पर पूछा जा रहा है। तो आपको यहाँ पर टाइप सिलेक्ट कर लेना है कि आपका passport PCC, IC, GEP है या आरटीआई है, डिप्लोमेटिक ऑफिशियल एप्लीकेशन है या सरेंडर एप्लीकेशन है, स्पेशल एप्लीकेशन है। तो फ्रेंड्स आपका जो भी है आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। तो फ्रेंड्स अगर आपको passport को ट्रैक करना है तो सिंपली आपको passport PCC, IC, GEP पर क्लिक करना है। तो दोस्तों यहाँ पर आपसे फ़ाइल नंबर मांगा जा रहा है। तो फ्रेंड्स अगर आपको नहीं पता कि फ़ाइल नंबर क्या है तो मैं आपको बता दूं कि जब आप passport अप्लाई करवाते हैं उसके बाद फ्रेंड्स अपॉइंटमेंट लेने के बाद जब आप passport ऑफिस जाते हैं वहां पर आपका डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होता है। डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होने के बाद आपको वहां पर फ़ाइल नंबर दे दिया जाता है और आपके रजिस्टर मोबाइल और ईमेल पर भी आपका फ़ाइल नंबर भेज दिया जाता है। फिर भी अगर आपको आपका फ़ाइल नंबर नहीं पता तो फ्रेंड्स आपने जहां से अपना passport अप्लाई करवाया था वहां पर जाकर अपना फ़ाइल नंबर पता कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं यहां पर अपना फ़ाइल नंबर डाल देता हूं।
फाइल नंबर डालने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपसे डेट ऑफ बर्थ पूछा जा रहा है, तो आपको यहाँ पर अपना डेट ऑफ बर्थ फिल कर देना है। तो मैं यहाँ पर अपना डेट ऑफ बर्थ भी फिल कर देता हूँ। जैसा कि फ्रेंड्स आप देख सकते हैं मैंने अपना डेट ऑफ बर्थ भी यहाँ पर फिल कर दिया है। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देख सकते हैं आपको नीचे ट्रैक स्टेटस का ऑप्शन दिखाई देगा, तो सिंपली आपको ट्रैक स्टेटस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर देख सकते हैं कि आपकी यहाँ पर file number, date of birth, आपका नाम और दोस्तों यहाँ पर एप्लीकेशन का टाइप यहाँ पर शो होगा। उसके बाद दोस्तों आपकी जो अपॉइंटमेंट की यहाँ पर डेट होगी वो भी यहाँ पर शो हो रही है कि जिस दिन आपने अपॉइंटमेंट लिया था। यहाँ पर देख सकते हैं एप्लीकेशन रिसीव्ड ऑन डेट। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देख सकते हैं नीचे ही आपको स्टेटस का ऑप्शन मिल जाता है। तो यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं passport number has been dispatched, यहाँ पर उसकी डेट भी मिल जाती है किस तारीख को ये भेज दिया गया है। और यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं वीवा स्पीड पोस्ट ट्रैकिंग नंबर, तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपका स्पीड पोस्ट ट्रैकिंग नंबर भी मिल जाता है। तो फ्रेंड्स अगर आपको स्पीड पोस्ट से ट्रैक करना अपना पार्सल नहीं आता तो मैंने इसकी भी वीडियो पहले ही बना के डाल दी है मेरे यूट्यूब चैनल पर, आप जाकर देख सकते हैं कि अपना स्पीड पोस्ट का कोई भी पार्सल कैसे ट्रैक कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स आपने भी अगर अपना passport बनवाया है और आप भी अपना passport ट्रैक करना चाहते हैं तो सेम ऐसे ही अपना passport ट्रैक कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स हमारा वीडियो कैसा लगा हमें लाइक और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। दोस्तों अभी तक हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि आपको ऐसी ही नई नई वीडियो सबसे पहले मिलती रहें। तो मिलते हैं किसी अगले इंटरेस्टिंग वीडियो में, जब तक के लिए गुड बाय।